केजी अफ ओफिशियल ट्रेलर तो मैंने पहले ही बोला था तीन चार पांच मैंने पहले ही मैंने वीडियो बना था जब यह अनॉंसमेंट होई थी लाल सिंग चड़ा वसस केजी वसस बीश्ट मैंने तब ही बोला था कि 80% चांसेस है कि वहाँ पर अकेला केजी अफी और यह तो फिर तीनों फिल्म है क्योंकि बीश्ट भी 2022 एप्रेल का डेट उन्होंने बुक किया है तो जहां तक मुझे ऐसा लग रहा है कि वो जो एक स्लॉट आता है जहां पर पुरा चार पांच दिन का खाली वीकेंड मिल रहा है छूटी के साथ तो मुझे भी ऐसा लग तमिल नाडू के पूरी डिस्ट्रिक के अंदर से सिर्फ 200 क्रोड करकर चले जाएगे वो कोई फरक उस फिल्म वो एक लॉती फिल्म है जिसको कोई फरक नहीं पड़ेगा अरती भर भी फरक नहीं पड़ेगा हां 30 से 40 क्रोड का थोड़ा उपर नीची हो सकता है वो भी लिक उस दिन सब कुछ जितने भी शोड़ा सब ब्लैक में होता है ब्लैक मतलब full sold out तो side करो now comes about लाल सिंग चडड़ा and KGF तो भाई साब genuinely में बताता हूँ ये होने वाला नहीं है क्यों होने वाला नहीं है क्योंकि लाल सिंग चडड़ा एक content oriented film है और आमिर खान जब content oriented film लाता है 400 करोड 500 करोड 600 करोड 700 800 900 1000 unlimited होता है तो वो तो full चाहेगा कि अफ्टर हो भी 4 साल तो वो भी चाहेंगे कि मतलब ऐसा scenario हो कि एक बार फिर एक net collections को मैं break करूं 400 net कर दूं या 500 net कर दूं या कुछ भी worldwide में 1000 कर दूं या worldwide में 500 कर दूं क्योंकि जहां से adaptation film ली गई है वो वर्ल्ड की best film में से एक है और वर्ल्ड की best film का adaptation में Indian cinema का one of the perfect superstars में से एक जब काम करेग with having a you know उसका script sense outstanding है तो वो film chances है कि records तोड़ दे लेकिन scenario जब clash का आता है और सामने monster level की कोई film खड़ी हो तो मुझे नहीं लगता common sense होना चाहिए तो आपर film नहीं release करने चाहिए इससे ज़्यादा नुकसान तो obviously KJF को होगा क्यों because वो लाल सिंग चटा के पास खोने के लिए कुछ नहीं कुछ भी नहीं वो कुछ records बन सकते हैं होंगे content पसंद आएगा नहीं आएगा वो भी experimental film है public को आ सकता है नहीं आ सकता है पाता बट KJF के पास सब कुछ है इतना कुछ है कि वो sacrifice के मतलब वो compromise नहीं कर सकती है उस चीज के लिए कुछ बड़ा record creator होने वाला हुआ 800 करोड 500 करोड 600 करोड 700 करोड कुछ भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो वो sacrifice वो चीज वो sacrifice नहीं करना चाहिए क्योंकि सामने film भी बड़ी है सुपरस्टार तो बहुत ही बड़ा है तो वो ऐसा scenario में खोने के लिए लाल सिंग जड़ा के पास तो कुछ भी नहीं तो वो कु यह होने वाला ऐसा कुछ भी होगा क्योंकि सीनी नहीं बनता ना भाई सीनी नहीं बनता एक जगह तुम लाते हो मशीन गंद दूसरे जगह लाते हो तुम बं नहीं वो possible नहीं impossible है भले उसमें से एक ज़्याधा डेंजर हो यानिकि कोई टकर नहीं है लेकिन डैमेज होने के के लिए ज्यादा Chanças इसी किए कि जब आप बड़ा प्लाटफॉर्म क्रिएट करते हो तो उस बड़े प्लाटफॉर्म में कोई आता है और हत्वरा मता तो ओ प्लाटफॉर्म जो छेटेड है वे फूटने का चांस है है अब समझ रहा है थोट यह है तो मुझे ऐसा लगता है कि clash तो impossible है chances यह 80% लाल सिंग जड़ा मापर नहीं आएगी क्योंकि यह सब hype बनाने के लिए भाई यह सब hype create करने के लिए हो सकता है 20% chance यह है कि लाल सिंग जड़ा माई पर आए KGF हाँ से चले जाए you know kind of मतलब थोड़ा सा दिमाग यूस किया हुआ एक decision a brilliant decision यह कि मेरे पास तो होने के लिए कुछ नहीं है जाने दो बोलकर KGF मतलब हट सकती है लेकिन 80% तो chance यह है KGF वही पी रही लाल सिंग जड़ा का जाना confirm है तो दोनों फिल्म अलग है मैं यही चाहता हूँ क्योंकि मैं यह दोनों फिल्म का वेट कर रहा हूँ दोनों फिल्म लाल सिंग चड़ा है KGF है 2022 में पठान है बूल बूलाईयर 2 है बहुत सारी फिल्म है जिसका मैं वेट कर रहा हूँ specially पठान KGF लाल सिंग चड़ा और एक फिल्म बूल बूलाईयर 2 यह 4-5-6-7 फिल्मों की ब्रहमस्तर अभी यह 6-7 फिल्मों की मैं actually मैं वेट कर रहा हूँ तो क्लैस नहीं चाहिए बई क्यों मतलब आपस में खचड़ा करना है इंडियन जिनमा है दोनों फिल्में काम है और दोनों के पास पोटेंशियल इतना है यह इंडिया के अंदर तो KGF मतलब फाड़ दा लिए वैसे लाल सिंग जड़ा के पास भी इतना पोटेंशियल है कंटेंट है और वो सुपरस्टार तो मतलब ग्रेटेस्ट है तो इतना पोटेंशियल है कि वर्ड़ वाड़ में खुफाड़ दा लिए भसम कर दा लिए सेम केज़िएफ सिनेरियो इन एंडिया सेम गोस विट केज़िएफ नहीं होना चेहे क्लाश और वो नहीं होगा 980-100% नहीं होगा चांसस नहीं है तो जो लोग पूछ रहे थे इस वीडियो के बारे में इस इस माइब रेस्पॉंड फर देट और तब तक के लिए